ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। हम सबको पता है कि 23 नवंबर को देव उठनी एकादशी का बहुत ही पावन सा पर्व है और इसी दिन को तुलसी विवाह के नाम से भी जानते हैं। जैसा कि नाम से ही आपको लग रहा होगा, देव उठनी यानी कि इस दिन देवता उठते हैं। और आपके जीवन में अगर बहुत ज़्यादा कष्ट है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, आपकी वो समस्या ख़त्म ही नहीं हो रही है, तो ये वीडियो आपके लिए है। बस आपको तुलसी माता के 3 पत्ते लेने हैं, थोड़ा सा हल्दी लीजिएगा, छोटा सा उपाय करेंगे, जीवन के जो भी तकलीफें होंगी, जो भी कष्ट होंगे, वो सारे खत्म होंगे, है ना। लेकिन बहुत ध्यान से सुनेंगे, वीडियो को एंड तक देखना, वरना सारी चीज़ें आप भूल जाओगे, है ना। चलो समझते हैं। सबसे पहले हम लोग उपाय की बात करते हैं जो मैंने स्क्रीन पर लिखा था 3 पत्तों से। तो स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा यहाँ पे तुलसी माता के 3 पत्ते, इसी तरीके से आपको 3 पत्ते लेने हैं। अब एक चीज़ का और ध्यान रखेंगे, एकादशी का पर्व है, भूल कर भी कोई भी पत्ता एकादशी का किसी भी पेड़ का तोड़ा नहीं जाता। आप कहोगे भैया 3 पत्ते हम लेंगे कहाँ से? जब आप तुलसी माता के पौधे के पास जाओगे, छोटा हो या फिर बड़ा हो, तो वहाँ पर नीचे देखोगे पत्ते गिरे होंगे, उन्हीं गिरे हुए 3 पत्तों को ले लेना, ठीक है। ले लिया। लेने के बाद आपको लेना होगा एक चुटकी हल्दी। अब जब मैं हल्दी की बात करता हूँ तो आपको खड़ी हल्दी को पीस करके पाउडर बनाना होगा, ठीक है। खड़ी हल्दी लेना और उसके बाद क्या करोगे, इसके बाद जो मैंने आपको 3 पत्ते दिखाए ना, उसी पे जो मैंने आपको हल्दी दिखाई है उसका लेपन, बस एक एक बिंदी उन तीनों पत्तों पे आपको लगा देनी है, ठीक है। जैसे मैंने लगा दिया, इसी तरीके से आप भी लगाना। और फिर इसको लेना और आपके घर में जहाँ पर भी तुलसी माता का पौधा लगा हुआ हो, माता तुलसी के पौधे के नीचे उन तीनों पत्तों को लाइन से रख देना, ठीक है। जैसे मैंने रख दिया, इसी तरीके से लाइन से रखना। रखने के बाद में आपको 3 दीपक भी लगाने होंगे, है ना। आपने गुरुजी की कथा सुनी होगी तो उन्होंने बताया था कि देव उठनी एकादशी पे जब देवता उठते हैं तो पहला पैर उनका होता है भगवान कुबेर के ऊपर, ठीक है, मतलब उनके हाथों में, और जो दूसरा पैर होता है वो माँ लक्ष्मी के पास में होता है कि नहीं होता है। तो आपको क्या करना है, उन्हीं तुलसी माता के पत्ते के तीनों पत्तों के सामने एक एक दीपक लगाओगे। पहला दीपक आपको लगाना होगा भगवान नारायण के नाम का। किसके नाम का? भगवान नारायण के नाम का। दूसरा दीपक आपको लगाना होगा भगवान कुबेर के नाम का। किसका? भगवान कुबेर के नाम का। और तीसरा जो दीपक लगाओगे वो माता लक्ष्मी के नाम का लगाना होगा, ठीक है। और ये तीनों दीपक आप लगा कहाँ रहे हो दीपक? तुलसी माता के पेड़ के नीचे। तो ये तीनों दीपक गोल बत्ती के होने चाहिए। वैसे तो माता लक्ष्मी के लिए जब दीपक लगता है तो लंबी बत्ती का, बट यहाँ पे गोल बत्ती का दिया आपको लगाना होगा, क्योंकि एकादशी का पर्व है और माता तुलसी के पेड़ के नीचे आप लगा रहे हो, किसी भी नाम लेके लगाओ, बट वो दिया गोल बत्ती का ही लगाना होगा। समझ में आई बात मेरी? इतना करके देखिएगा, शाम के टाइम पे प्रदोष काल में जीवन के जो कष्ट होंगे, धन को लेके, संपदा को लेके, व्यापार को लेके, सारी समस्याएं आपकी खत्म होंगी, ठीक है। समझ में आई बात? चलो, तो पहले उपाय की हमने बात कर ली है जो कि देव उठनी एकादशी पे करने थे। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में करने वाले हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। दूसरा उपाय भी बहुत सुंदर है, ये भी आपको करना होगा एक चुटकी हल्दी से।
अब जब भी हल्दी का नाम लूँ तो ऐसे खड़ी हल्दी लो और थोड़ा सा हल्दी को पीस लो, ठीक है ना। पीसने के बाद में आपको जाना होगा आंवले पेड़ के नीचे, क्योंकि कार्तिक माह का दिन है, देव उठनी एकादशी है, तो आंवले पेड़ का बहुत बड़ा महत्व है। आप जाना एक चुटकी हल्दी को लेके, उस एक चुटकी हल्दी से आंवले पेड़ के ऊपर एक आपको स्वस्तिक का निर्माण करना है। जैसे मैं स्वस्तिक बना रहा हूँ ऐसे स्वस्तिक नहीं बनाया जाता है, ये जो लाइनिंग होती है काटी नहीं जाती है, बट थोड़ा जल्दी है इसलिए मैं समझाने के लिए बना रहा हूँ, ठीक है। स्वस्तिक बना लिया आपने। अब स्वस्तिक बनाने के बाद में चाहे आप पुरुष कर रहे हो इस उपाय को या महिला कर रही हो, आपको आंवले पेड़ की सात परिक्रमा करनी होगी कच्चे सूत को लेकर के, ठीक है। कच्चे सूत को लेना और इसकी सात परिक्रमा करना। परिक्रमा करने के बाद में यहाँ पर आपको दो दीपक लगाने होंगे। क्यों? क्योंकि जब देवता उतरेंगे तो उनका पहला पैर कहाँ पे होगा? भगवान कुबेर के हाथों में, और दूसरा पैर किसके हाथों में होगा? माता लक्ष्मी के। तो इन्हीं दोनों के नाम का दीपक लगाएंगे। अब आंवले पेड़ के नीचे लगा रहे हो तो जो कु-, जो कुबेर भगवान का दीपक लगाओगे वो लगाओगे लंबी बत्ती का, जो माता लक्ष्मी के नाम का दीपक लगा रहे हो वो भी लगाओगे लंबी बत्ती का। दोनों दीपक घी के होने चाहिए, तेल का दीपक नहीं लगाना है। आपके घर में कभी भी धन को लेके, कभी भी धन, संपदा को लेके कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई भी समस्या आपके घर में नहीं आ सकती, ठीक है। तो करके ज़रूर देखिएगा इस उपाय को। पहला दीपक भगवान कुबेर के नाम का लंबी बत्ती का, दूसरा दिया माता लक्ष्मी के नाम का, और ये भी लंबी बत्ती का ही दिया आपको लगाना होगा, ठीक है। दो उपाय की बात हमने यहाँ पर कर ली है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में अपने तीसरे उपाय की तरफ, जो कि देव उठनी एकादशी पे करना होगा। लेकिन उससे पहले जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितने भी भाई बहन इस आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है ना। चलो समझते हैं। देखो ये तीसरा उपाय बहुत ही प्यारा है, बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। देखो गुरुवार का पर्व है, देव उठनी एकादशी है, माता लक्ष्मी सभी के घरों में आएंगी। अरे आएंगी कि नहीं आएंगी? आएंगी ना। तो आपको क्या करना है, जो आपके घर का मेन गेट होगा, इसमें दो तीन काम आपको करने होंगे। जो आपके घर का मेन गेट होगा लोहे वाला, जहाँ से आप अंदर एंट्री लेते हैं, तो उसके राइट साइड में एक आपको घी का दिया लंबी बत्ती का माता लक्ष्मी के नाम का लगाओगे, ठीक है। दीपक कौन सा लगाओगे? घी का दिया लंबी बत्ती का। अब इस दीपक के अंदर आपको एक चीज़ को डालना होगा और वो है चने की दाल, है ना। गुरुवार को चने की दाल का बहुत बड़ा महत्व होता है, आपने गुरुजी की कथा सुनी होगी बहुत ध्यान से। हमें सात चने की दाल को लेने होंगे। कितने? सात चने की दाल लेना। जो दीपक आपने अपने मेन गेट पे राइट साइड में यहाँ पे लगा रखा है, उसी दीपक में आपको सात चने की दाल को डाल देना, ठीक है। चने की दाल को डाल दिया। डालने के बाद में इस दीपक को वैसे का वैसा ही पड़ा रहने देंगे, पूरी रात पड़ा रहने दें जब तक ये जल पाए जले, है ना। अगले दिन जब आप सुबह सो करके उठें उसके बाद इसमें जो 7 चने की दाल होंगी, जितनी भी उसमें बची हुई हों, ठीक है, उनको निकालना और निकालने के बाद में कहाँ पे लेके जाओगे, किसी भी आंवले पेड़ के नीचे, चाहे आपके यहाँ गमले में लगाया है आपने या फिर कोई भी बड़ा पेड़ है, वहाँ पे जाना और आंवले पेड़ की जड़ में उन 7 की 7 चने की दाल को समर्पित कर देना, रख देना। कभी भी आपके घर में धन को लेके कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती। अगर कर्ज की समस्या बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, तो वो कर्ज की समस्या भी आपकी धीरे धीरे करके ख़त्म ज़रूर होगी, ठीक है। तो इस तीसरे उपाय को सभी लोगों को ज़रूर से ज़रूर करना होगा, है ना। चलो, तीन उपाय की हमने बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में हम लोग अपने चौथे उपाय और बहुत ही प्यारे से उपाय की बात करते हैं, क्योंकि कार्तिक का महीना है, कमल गट्टे का उपाय हम सभी लोगों को ज़रूर करना चाहिए, ठीक है। समझते हैं, स्क्रीन पर आपको कमल गट्टा दिख रहा है तो आपको मात्र एक कमल गट्टा लेना है, इससे ज़्यादा नहीं लेना। अब इस उपाय को आप करोगे तो फ़ायदा क्या होगा? देखो, दो फायदे हैं। आपके घर में अगर धन को लेके प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है तो वो सॉल्व होगी, कोई इंसान पैसा लेके भाग गया है तो वो सॉल्व होगा। तीसरा, अगर मान लेते हैं कि आपके घर में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं, बहुत कष्ट है जीवन में ना, तो भी इस उपाय को करेंगे, ठीक है। कमल गट्टे ले लिए, कमल गट्टे के साथ हमें 21 दाने, 21, 21 दाने क्या लोगे, चने की दाल के, कोई और दाल नहीं, चने की दाल के 21 दाने लेना। एक तांबे का लोटा लेना, तांबे के लोटे में आपको जल भरना है अपने घर से, जो मैंने आपको कमल गट्टा दिखाया वो डाल देना। 21 चने की दाल को कलश के अंदर नहीं डालना, ठीक है। लेके कहाँ पे जाओगे, भोलेनाथ के शिवलिंग के पास में, उनके मंदिर के पास जाना। उनका पर, पूरा परिवार शिवलिंग के ऊपर ही विराजमान है, पता है ना आपको। तो जो आपके पास में 21 चने की दाल है ना, उस 21 चने की दाल को आपको कहाँ पे चढ़ाना होगा, माता अशोक सुंदरी के स्थान पे चढ़ाओगे, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का ध्यान करते हुए। फेस रखना उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन। जो आपके पास में कमल गट्टे का जल है वो भोलेनाथ के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करेंगे, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का ध्यान करते, ठीक है। यहाँ पे देखो दो उपाय आपने कर लिए। पहला आपने किया है 21 चने की दाल चढ़ाई है, ये होता है बीमारी के लिए, और जो आपने कमल गट्टे का जल चढ़ाया है ये होता है धन संपदा के लिए। तो आपको क्या करना है, जब आप जल चढ़ाओगे तो फिर यहाँ से जितने भी दाने नीचे गिर गए हों उनको छोड़ करके जितने दाने शिवलिंग के ऊपर बचे हैं, माता अशोक सुंदरी के ऊपर बचे हैं, उनको उठा लेंगे और लेके चले जाएंगे आप अपने घर पे। जहाँ पर भी दाल रखते हैं उन दाल के डिब्बों में उसको मिला देना और पूरा परिवार खाना, कभी कोई बीमार आपके घर में पड़ ही नहीं सकता, ठीक है। करके ज़रूर देखिएगा इस उपाय को। तो मैंने कोशिश की आप सभी को बहुत ही अच्छे से, बहुत ही प्रेम से समझाने की। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना हो नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। जितने भी भाई बहन इस आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। और हाँ, एक बात और, अगर आपको मुझसे फ़ोन पे बातें करनी है, मैसेज बातें करनी है, तो हमें इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। सर्च करिएगा the natural planet 108। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।